स्कूल अकेडमी के एनसीईआरटी सेक्शन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम भारतीय जनसंख्या की आयु संरचना को समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत की जनसंख्या बहुत जवान है, यानी अधिकांश भारतीय युवा अवस्था में हैं और यहाँ की आयु का औसत भी अधिकांश अन्य देशों की तुलना में बहुत कम है। सारणी दो दर्शाती है कि देश की संपूर्ण जनसंख्या में 15 वर्ष से कम आयु वाले वर्ग का हिस्सा, जो 1971 में 42 प्रतिशत के सर्वोच्च स्तर पर था, घटकर 2001 में 35 प्रतिशत के स्तर पर आ गया है। 15 से 60 के आयु वर्ग का हिस्सा तिरपन प्रतिशत से कुछ बढ़कर उनसठ प्रतिशत हो गया है, जबकि 60 वर्ष से ऊपर की आयु वाले वर्ग का हिस्सा बहुत छोटा है, लेकिन वह उसी अवधि के दौरान पाँच प्रतिशत से सात प्रतिशत तक बढ़ना शुरू हो गया है। लेकिन अगले दो दशकों में भारतीय जनसंख्या की आयु संरचना में काफ़ी परिवर्तन आने की उम्मीद है और यह परिवर्तन अधिकांशतः आयु क्रम के दोनों सिरों पर आएगा, जैसा कि सारणी दो में दिखाया गया है। जीरो से चौदह आयु वर्ग का हिस्सा लगभग ग्यारह प्रतिशत घट जाएगा। यह 2001 में चौंतीस प्रतिशत था, जो 2026 में घटकर तेईस प्रतिशत हो जाएगा। जबकि 60 वर्ष से अधिक आयु वर्ग में लगभग पाँच प्रतिशत की वृद्धि होगी और यह 2001 के सात प्रतिशत से बढ़कर 2026 में 12 प्रतिशत हो जाएगा। चार्ट तीन में जनसंख्या पिरामिड का 1961 से लेकर 2016 तक का प्रक्षेपित स्वरूप दिखाया गया है। तो, तो जैसा कि आप देख रहे हैं आयु समूह पिरामिड 1961, 1981, 2001 एवं 2026, इन सभी वर्षों के लिए अलग-अलग आंकड़े चार्ट के माध्यम से दिखाए गए हैं। चलिए अब इस चार्ट को समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, चार्ट तीन में दिखाए गए आयु समूह पिरामिडों में सारणी दो में प्रस्तुत आयु समूह संबंधी आंकड़ों के अधिक विस्तृत ब्यौरे दिए गए हैं।
दोस्तों, चार्ट तीन में दिखाए गए आयु समूह पिरामिडों में सारणी दो में प्रस्तुत आयु समूह संबंधी आंकड़ों के अधिक विस्तृत ब्यौरे दिए गए हैं। इन पिरामिडों में पुरुषों के लिए बाईं ओर और स्त्रियों के लिए दाहिनी ओर अलग-अलग आंकड़े दिए गए हैं और उनके बीच में संबंध पंचवर्षीय आयु समूह दिखाए गए हैं। समस्तरीय छड़ों मतलब कि हॉरिजॉन्टल बार्स पर, जिनमें किसी विशेष आयु समूह के पुरुष और स्त्रियाँ दोनों शामिल हैं, दृष्टिपात करने से आपको जनसंख्या की आयु संरचना का अंदाज़ा हो जाएगा। पिरामिड में आयु समूह सबसे नीचे जीरो से चार वर्ष वाले समूह से शुरू होकर सबसे ऊपर अस्सी वर्ष और उससे अधिक के आयु समूह तक दिए गए हैं, जिनमें से तीन पिरामिड उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ इक्यासी और 2000 की दस वर्षीय जनगणना की स्थिति को दर्शाते हैं और चौथा पिरामिड 2026 की अनुमानित स्थिति का द्योतक है। 2026 वाला पिरामिड संबंधित आयु समूहों के अनुमानित भावी आकार को दर्शाता है, जो प्रत्येक आयु समूह की पुरानी समृद्धि दरों के आंकड़ों पर आधारित है। ऐसे अनुमानों को प्रेक्षक भी कहा जाता है। यह पिरामिड जन्म दर में आई क्रमिक गिरावट और आयु संभाव्यता में हुई बढ़ोतरी को दर्शाते हैं। जैसे जैसे अधिकाधिक लोग वृद्धावस्था तक जीवित रहने लगते हैं तो पिरामिड का सबसे ऊपरी हिस्सा चौड़ा होता जाता है और जैसे जैसे जन्म दर के नए मामले अपेक्षाकृत कम होते जाते हैं, पिरामिड का सबसे निचला हिस्सा सकरा होता जाता है। लेकिन जन्म दर में गिरावट काफ़ी धीमी गति से आती है, इसलिए उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इक्यासी के बीच पिरामिड के सबसे निचले खंडों में अधिक परिवर्तन नहीं आया। पिरामिड का बीच का हिस्सा बराबर चौड़ा होता जाता है क्योंकि कुल जनसंख्या में इसका हिस्सा बढ़ता जाता है। इससे बीच वाले आयु समूह में एक उभार बन जाता है जो 2026 के पिरामिड में साफ दिखाई देता है। इसी उभार को जनसांख्यिकी लाभांश कहा जाता है, जिसके बारे में इसी अध्याय में आगे चर्चा की जाएगी। दोस्तों, इस चार्ट का सावधानी पूर्वक अध्ययन करिए और अपने अध्यापकों की सहायता से यह पता लगाने का प्रयत्न करिए कि उन्नीस सौ इकसठ की नई पीढ़ी जीरो से चार आयु समूह जब आने वाले वर्षों में पिरामिड के ऊपर की ओर बढ़ती जाएगी तो उसकी क्या स्थिति होगी।
वर्ष 1961 का ज़ीरो से चार आयु समूह परवर्ती वर्षों के पिरामिड में कहाँ स्थित होगा? जब आप 1961 से 2026 की ओर बढ़ेंगे तो पिरामिड का कौन सा हिस्सा सबसे चौड़ा होगा? आपके विचार में वर्ष दो हज़ार इक्यावन और 3001 में पिरामिड का आकार कैसा होगा? दोस्तों, जैसे विभिन्न क्षेत्रों में प्रजनन दरें अलग-अलग होती हैं, उसी प्रकार आयु संरचना में भी बहुत अधिक क्षेत्रीय अंतर पाए जाते हैं। एक और तो स्थिति यह है कि केरल जैसा राज्य आयु संरचना के मामले में विकसित देशों की स्थिति को प्राप्त करने लगा है। वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश की स्थिति बिल्कुल भिन्न है, जहाँ अपेक्षाकृत छोटे आयु समूहों की जनसंख्या के अनुपात। वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश की स्थिति बिल्कुल भिन्न है, जहाँ अपेक्षाकृत छोटे आयु समूहों में जनसंख्या के अनुपात काफ़ी अधिक हैं और वृद्धजनों के अनुपात अपेक्षाकृत कम हैं। कुल मिलाकर भारत की स्थिति लगभग बीच की है, क्योंकि यहाँ उत्तर प्रदेश जैसे राज्य भी हैं और केरल जैसे राज्य भी, जिनकी संख्या ज़्यादा है। चार्ट चार में उत्तर प्रदेश और केरल से संबंधित वर्ष 2026 की अनुमानित जनसंख्या के पिरामिड दिखाए गए हैं। केरल और उत्तर प्रदेश के पिरामिडों में सबसे चौड़े भागों की स्थिति के अंतर को ध्यान से देखिए। दोस्तों, यह आयु संरचना पिरामिड केरल और उत्तर प्रदेश 2026 के लिए दिखाया गया है, जिसमें पहला जो पिरामिड आप देख रहे हैं यह उत्तर प्रदेश के लिए है और दूसरा पिरामिड जो है यह केरल राज्य के लिए है। आयु संरचना में अपेक्षाकृत छोटी आयु के वर्गों की ओर जो झुकाव पाया जाता है उसे भारत के लिए लाभकारी माना जाता है। पिछले दशक में पूर्व एशियाई अर्थव्यवस्थाओं की तरह और आज के आयरलैंड की तरह यह समझा जाता है कि भारत को भी जनसांख्यिकी लाभांश का फायदा मिल रहा है। यह लाभांश इस तथ्य के कारण भी मिल रहा है कि कार्यशील लोगों की वर्तमान पीढ़ी अपेक्षाकृत बड़ी है एवं उसे वृद्ध लोगों की अपेक्षाकृत छोटी पीढ़ी का भरण पोषण करना पड़ रहा है। लेकिन यह लाभ अपने आप में मिलने वाला नहीं है, बल्कि इसके लिए उपयुक्त नीतियों का सोच समझकर पालन करना होगा, जैसा कि बॉक्स दो दशमलव तीन में वर्णन किया गया है। दोस्तों, बॉक्स दो दशमलव तीन में वर्णित जनसांख्यिकी लाभांश के बारे में हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।